हलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका ची गुरुची में, मेरा नाम वर्षा है और आज मैं आपके लिए एक और इन्फोमेशनल वीडियो निकार किया गली हूँ जैसा कि हम सब जानते हैं देश भर में बहुत सारे बच्चे UPSC Civil Services Examination की प्रपरेशन कर रहे हैं और ये बच्चे जी जान से एक्जामिनेशन की प्रपरेशन कर रहे हैं तो आज हम सबसे पहले UPSC Civil Services Examination जिसे हम IAS Examination के बारे इतनाम सी भी जानते हैं उसके बारे में पहले हम थोड़ा सजानेंगे फिर हम वीडियो में आगी बढ़ेंगे UPSC Civil Services के Examination जो आते हैं वो दो parts में होते हैं Examination इसके बाद Interview अलग होता है यानि total 3 stages होती है इसके Examination की Number 1 पर आता है Prelims, Number 2 पर आता है Mains और Number 3 पर आता है Interview अब Prelims के बाद करें तो Prelims में आपका Paper आता है Objective Paper इसके बाद Mains जो होता है वो आपका Subjective होता है Prelims में आपके दो Paper आते हैं GS का Paper, CSAT का Paper जो की Objective होता है इसके बाद जो Mains Paper होता है Mains में आपके काफी सारे exams होते हैं जी हां Optional Subject के Paper होते हैं आपके GS के Paper होते हैं आपके Qualifying Nature वाले Paper होते हैं Language Paper होते हैं इसके बाद आता है Interview आए एस Examination का Interview तो पूरे इंडिया में काफी ज़्यादा Famous है कितना Tough माना जाता है Personality, Development, Classes इसके लिए बहुत ज़्यादा सरूरी है Students के लिए और इसे के साथ इसके Paper में Negative Marking भी होती तो प्लीज, Answers गलत मत कीजिए, गलत आंसर डिक मत कीजिए अगर आप Question में बिलकुल Sure हैं तब ही उस Question को आप चौरम कीजिए उस Question को Attempt कीजिए Otherwise, Negative Marking से, 0.1 Negative Marking से भी आपके Ranking में काफी असर पड़ जाता है लखो रांकिंग में असर पड़ता है तो इस चीज का प्लीज ध्यान दीजिए, Negative Marking में बिलकुल मत पड़िए दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं, राजस्थान की राजधानी जैपूर की जैपूर बहुत ही ज्यादा Famous है विजिटिंग प्लेसिस के लिए, रजवारा स्टाइल के लिए, चौकी धानी के लिए बहुत ही फेमस शहर है और इसी शहर में बहुत सारे बच्चे Government Jobs की प्रप्रेशन्स भी कर रहे हैं राजस्थान के एक्साम्स बहुत जादा Famous है, राजस्थान State Government की भी प्रप्रेशन्स यहां पर बहुत सारे बच्चे कर रहे हैं और All Over India Central exams की भी प्रप्रेशन्स यहां पर बहुत सारे बच्चे कर रहे हैं उनहीं लोगों के लिए ये वीडियो है इस वीडियो को लास तक ज़रूर देखिए इस वीडियो में आपको बहुत सारी इंफोमेशन मिलेगी जैपुर में प्रप्रेशन करने वाले बच्चों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज्यादा हेलोफुल है तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि हम एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं जहां हमने टाप 10 रांकिंग्स की बात करी हैं कौन सी रांक पर कौन सा इंस्टिक्यूट है और हर इंस्टिक्यूट के बारे में एक शॉट कर डीटेल हमने आपको अपलोड कर देती है जिसमें सभी इंस्टिक्यूट की शॉट डीटेल्स आपको एक ही जगह पर मिल जाएगी उस वीडियो का लिंख नीचे डिस्क्रिप्शिन लॉक्स में मौझूद है आप वहां जाकर के उस पेज को विजिट कर सकते हैं उस वीडियो को देख सकते हैं और सभी इंस की लिस्ट की तो मैं आपको वो लिस्ट दिखा दिना चाहती हूँ आप देख सकते हैं कौन सी रंक पर कौन सा इंस्टिक्यूट मौझूट है अब बात करते हैं हम आज के कोचिंग इंस्टिक्यूट्स की दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं राउज आईयस कोचिंग सेंट इनके फीचर्स की बात करें तो इनके फीचर्स आपके सामने स्क्रीन पर मौचूद है, ये इंस्टिक्यूट बहुत ही अच्छा इंस्टिक्यूट है, और इस लोकेशन में बहुत ही ज्यादा फेमस है, जी हां, इस इंस्टिक्यूट में आपको study material कोर्स के साथ ही बनवाए जाता है, इसके अलावर test series भी आपको provide की जाती है, इनका infrastructure भी बहुत जादा अच्छा है और इनका results भी बहुत जादा अच्छे में improve हो रहा है, यानि हर साल इनके coaching institute से बहुत सारे बच्चे exams qualify करते हैं, और वो बच्चे आपसे दबारा मिल करके अपना experience शेर करत किस तरीके से उन्हों ने इस exam की preparation करी थी और वो चीजें आपको किस तरीके से help कर सकती हैं आपके exam को qualify करने के लिए, तो दोस्तों इनकी details आपके सामने screen पर मौझूद है, आप इन्हें visit कर सकते हैं, आप इन्हें contact कर सकते हैं, और और जादा details के लिए आप हमारी पेज को कर सकते हैं, हमारी पेज का link नीचे description box में module है, किजिए हमारे चानल को subscribe किजिए और bell बटन को प्रेस करना पिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि हम लोग बहुत जादा महनत करके आपके लिए ये videos लेकर के आती हैं, मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में जहां हम बात करेंगे एक नई location की, एक नई वीडियो की, एक नई information के साथ हम मिलेंगे, तब तक के लिए अपनी preparation को जारी रखिये, all the bell